हेलो फ्रेंड्स, Awesome Recipe में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। Aaj hum banayenge घर पे restaurant style chilli paneer gravy, बिल्कुल सिंपल और नए तरीके से और कम सामानों में। इस चिली पनीर का टेस्ट आपको बिल्कुल रेस्टोरेंट या मार्केट की तरह ही लगेगा। आपको ऐसा लगेगा ही नहीं कि आपने इस चिली पनीर को घर पर वो भी कम सामानों से बना करके तैयार किया है। तो चलिए चिली पनीर ग्रेवी बनाना शुरू करते हैं। चिली पनीर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक शिमला मिर्च और दो प्याज को इस तरह स्क्वायर शेप में काट लिया है। साथ ही मैंने यहाँ पर दो हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा और 10 से 12 लहसुन की कली को बारीक बारीक काट लिया है। साथ ही मैंने यहाँ पर 250 ग्राम पनीर लिया है। तो यह घर का बना हुआ पनीर है। तो अब हम चिली पनीर बनाने के लिए सबसे पहले घोल बना करके तैयार करेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच अरारोट लिया है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर और इसका एक पतला घोल बना करके तैयार कर लेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और इसी तरह की रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी ज़रूर प्रेस कर लें ताकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह की सिंपल और नई-नई रेसिपी की वीडियो लाती रहूँगी। तो घोल बन करके तैयार है। तो अब हम घोल को साइड में रख देंगे। तो सबसे पहले हम गैस ऑन करके कढ़ाई गर्म होने के लिए रखेंगे। जब कढ़ाई गर्म हो जाएगा तो हम इसमें तीन से चार चम्मच तेल डालेंगे। तो आप जो भी तेल खाते हैं आप उसमें चिली पनीर बना सकते हैं। तो तेल गर्म हो जाने के बाद सबसे पहले हम पनीर को हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करके निकाल लेंगे। तो आपको पनीर को ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। अगर आप चाहें तो पनीर में आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चौथाई चम्मच नमक डाल के और अच्छे से कोट करके भी फ्राई कर सकते हैं। तो आपको जैसा भी ठीक लगे आप उस तरीके से पनीर को फ्राई कर लें। तो यहाँ पे पनीर जो है फ्राई हो गया है। तो अब हम उसी बचे हुए तेल में बारीक कटा हुआ लहसुन, अदरक और हरी मिर्च को डालेंगे और कुछ सेकंड के लिए हम इन्हें हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। अगर आप लोगों को इसी तरह की सिंपल और नई-नई रेसिपी देखना पसंद है तो मैंने अपने चैनल पर इसी तरह की बहुत सारी सिंपल और नई-नई रेसिपी की वीडियो अपलोड कर रखी है। तो आप लोग एक बार जाकर के मेरे चैनल पर विजिट ज़रूर करें, आप लोगों को सारी रेसिपीज बहुत ही अच्छी लगेगी।
तो हमें अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को बस एक या दो मिनट तक ही भूनना है। तो यहाँ पे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च जो है वो हल्का गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अब हम इसमें कटे हुए शिमला मिर्च और प्याज डाल देंगे। और हम प्याज और शिमला मिर्च को भी पाँच से सात मिनट तक हल्का सॉफ्ट होने तक भून लेंगे। तो पाँच से सात मिनट जो है शिमला मिर्च को भूनने के बाद शिमला मिर्च और प्याज जो है हल्का सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। अगर आप चाहें तो स्वाद अनुसार नमक डाल के भी शिमला मिर्च और प्याज को जल्दी से सॉफ्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे पाँच से सात मिनट हो जाने पर शिमला मिर्च और प्याज जो है वो सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो मसाले में मैंने यहाँ पर एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है। अब हम इसमें सारे सॉस डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच भर के रेड चिल्ली सॉस डाला है। तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आप जैसा भी तीखा खाते हैं आप उस अनुसार रेड चिल्ली सॉस या मिर्ची पाउडर डाल सकते हैं। साथ ही हम इसमें डेढ़ चम्मच के लगभग टोमेटो सॉस डालेंगे और डेढ़ चम्मच के लगभग सोया सॉस डालेंगे। और यहीं पे हम एक चम्मच भर के ग्रीन चिल्ली सॉस डालेंगे। तो ग्रीन चिल्ली सॉस जो है वो ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो आप डालिए या आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। यहीं पे हम आधा चम्मच नमक डालेंगे। तो नमक आप अपने हिसाब से डालिए क्योंकि सारे सॉस में भी नमक है, तो इसीलिए नमक आप अपने अनुसार ही डालें। अब हम सारे सॉस को डालने के बाद एक से डेढ़ मिनट के लिए सभी चीज़ों को भून लेंगे। एक से डेढ़ मिनट भूनने के बाद अब हमने जो अरारोट को पानी में घोल के रखा था, तो हम यहाँ पे अरारोट डालेंगे। तो यहाँ हम अरारोट को एक बार फिर से मिला लेंगे क्योंकि अरारोट जो है वो नीचे बैठ गया है और पानी जो है वो ऊपर आ गया है। तो आप डालने से पहले अरारोट के घोल को अच्छे से चम्मच से मिला लें।
तो सारे घोल को डालने के बाद हम इसे मिलाएंगे और साथ ही हम इसमें एक कटोरी के लगभग पानी डाल देंगे। अगर आपको ड्राई चिली पनीर खाना पसंद है तो आप इसमें आधा कटोरी के लगभग पानी डाल दें। पानी डालने के बाद हम इसमें एक उबाल आने तक ग्रेवी को पकने देंगे। तो आप ग्रेवी को बीच-बीच में इसी तरह लगातार चलाते रहे, नहीं तो अरारोट जो है वो नीचे तले में लगने लगेगा। और चिली पनीर को बिल्कुल मार्केट या रेस्टोरेंट की तरह बनाने के लिए हम इसमें एक पिंच रेड फूड कलर को पानी में घोल करके डालेंगे। रेड फूड कलर जो है ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डालें या आप बिना फूड कलर के भी बना सकते हैं। तो एक उबाल आने के बाद हम इसमें पनीर डाल देंगे और पनीर डालने के बाद हम गैस का फ्लेम जो है वो ऑफ कर देंगे। तो आपको यह बिल्कुल सिंपल तरीके से बनने वाली chilli paneer gravy की रेसिपी कैसी लगी है मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल भी ना भूलें। और आप एक बार इस तरीके से अपने घर पर chilli paneer gravy की रेसिपी को ज़रूर से ज़रूर बना करके ट्राई करिएगा। यह बहुत ही सिंपल और नया तरीका था chilli paneer gravy बनाने का और यह खाने में आपको बिल्कुल रेस्टोरेंट या मार्केट की तरह ही लगेगा। ऐसा लगेगा ही नहीं कि आपने इसे घर में बिल्कुल कम टाइम में और कम सामानों से बना करके तैयार किया है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह की नई और आसान रेसिपी की वीडियो लाती रहूँगी। तो आप एक बार इस चिली पनीर को अपने घर पर ज़रूर बनाइएगा। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो अपने फैमिली फ्रेंड सभी के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। आप लोग मेरी वीडियो को कहाँ से देखते हैं मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। वीडियो को पूरा देखने के लिए thank you.